Delhi public school यानी DPS पेरेंट्स के लिए एक पसंदीदा स्कूल है, जहां पर वो अपने बच्चे का Admission करवाना चाहते हैं। हर साल चाहे कोई सी भी क्लास हो, Nursery से लेके क्लास 11 तक, जितनी स्कूल में Admission के लिए सीट्स निकलती है उससे कई गुना ज़्यादा वहाँ पर बच्चों के Admission के लिए एप्लीकेशन दिए जाते हैं। इसलिए अगर आपने एक छोटी सी भी चूक कर दी तो हो सकता है कि आपके बच्चे का Admission DPS में करवाने के लिए मौका आपके हाथ से निकल जाए। इसलिए आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, क्योंकि मैं इस वीडियो में शेयर करूंगी Admission process से रिलेटेड जितनी भी सावधानियां आपको रखनी है। साथ ही मैं आपको बताऊंगी Admission process क्या होगा, Registration के टाइम आपको क्या-क्या ध्यान में रखना है, Documents कौन-कौन से सबमिट करने हैं, Admission के टाइम आपको क्या सावधानी रखनी है। इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sneha, welcome to my channel for you and your child. DPS के जितने भी Schools हैं वो आते हैं दिल्ली पब्लिक सोसाइटी के अंदर। DPS सोसाइटी के अंदर DPS के कुछ कोर Schools हैं और कुछ DPS सोसाइटी के द्वारा एफिलिएटेड DPS के ब्रांचेस हैं। अगर आप जानना चाहते हैं कि कोर स्कूल और एफिलिएटेड ब्रांच में क्या डिफरेंस है और DPS का कौन सा ब्रांच कोर स्कूल है और कौन सा एफिलिएटेड ब्रांच है, तो उसके लिए भी मैंने सेपरेट वीडियो बनाया है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। क्लास Nursery में Admission के लिए कोई Entrance टेस्ट, किसी भी तरह का एग्जाम तो होता नहीं है। बच्चे के Admission के लिए सिलेक्शन के कुछ क्राइटेरियाज होते हैं। सबसे पहला, Registration टाइम पर होना। जो स्कूल ने Registration की डेट निकाली है तो उस डेट में अगर आप Registration करते हैं तभी आपके बच्चे को मौका दिया जाएगा। कई बार हम सोचते हैं कि जिस साल में Admission कराना है उसी साल के जनवरी या फरवरी में फॉर्म निकलेगा, तो ऐसा नहीं होता है। जनवरी फरवरी तक ऑलमोस्ट उसके Admission process कंप्लीट हो जाता है। खासकर DPS के जो कोर ब्रांचेस हैं उसमें Registration काफ़ी जल्दी शुरू हो जाता है। किसी किसी ब्रांचेस में जून जुलाई में ही Registration शुरू हो जाता है, ज़्यादा से ज़्यादा सितंबर अक्टूबर या नवंबर में Registration स्टार्ट हो जाता है। इसलिए जिस भी शहर के DPS ब्रांच में आप अपने बच्चे का Admission चाहते हैं तो उसकी ऑफिशियल वेबसाइट को विजिट करें या फिर स्कूल में जाकर ये पता ज़रूर करें कि Nursery Admission के लिए Registration कब से शुरू हो रहा है, क्योंकि ऐसा ना हो कि आप बैठे रहे इंतज़ार में और Registration की डेट ख़त्म हो जाए। Nursery का Registration ज़्यादातर DPS के ब्रांचेस में ऑनलाइन होता है, कहीं-कहीं पर ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों होता है। तो आप ये पता कर लें, अगर ऑनलाइन हो रहा है तो ऑनलाइन तरीके से आप Registration form को फिल करें। जो भी Documents अटैच करने हैं वो आपको स्कैन करके उस पर अपलोड करना होगा, और अगर ऑफलाइन होता है तो Registration फिल करके सारे Documents की फ़ोटोकॉपी आपको अटैच करके स्कूल में जाकर सबमिट करना होगा।
Registration form फिलअप आप बहुत ध्यान से करें, खासकर बच्चे के नाम, माता-पिता के नाम, उसकी स्पेलिंग्स को ध्यान से लिखें और जितनी भी इंफॉर्मेशन Registration form में मांगी गई है उससे रिलेटेड सारी डिटेल्स एक्यूरेट लिखें, सही लिखें और सोच समझ के लिखें, क्योंकि Registration form में जो भी आपने डिटेल भरी है उसी के आधार पर Interaction में ज़्यादातर सवाल पूछे जाते हैं। Interaction क्या होता है? Registration form जब आपका सबमिट हो जाता है स्कूल में, Registration की डेट जब ख़त्म हो जाती है तो उसके बाद एक निश्चित डेट पर बच्चों को पेरेंट्स के साथ स्कूल में बुलाया जाता है। बच्चों का Interaction, एक फॉर्मल बातचीत टीचर कोऑर्डिनेटर साथ करवाया जाता है। बच्चे के Interaction के बाद पेरेंट्स का Interaction टीचर या स्कूल के कोऑर्डिनेटर के या फिर प्रिंसिपल के साथ होता है, जिसके आधार पर ये डिसीजन लिया जाता है कि बच्चे का सिलेक्शन उस स्कूल में होना है या नहीं। DPS स्कूल में Registration की फ़ीस जो होती है लगभग हज़ार से पंद्रह सौ रुपये की होती है और जिस भी तरीके से फ़ीस सबमिट करने को कहा गया है ऑनलाइन या ड्राफ्ट के द्वारा, तो आप उसे भी कंप्लीट करें। Registration form के साथ आपको फ़ीस सबमिशन की डिटेल और साथ ही जो भी Documents रिक्वायर्ड है वो आपको अटैच करने होते हैं। Nursery क्लास में Admission के लिए जो मिनिमम Age होती है वो है तीन साल, यानी जिस भी सेशन में आपको Admission कराना है उस साल के थर्टी फर्स्ट मार्च को बच्चे की Age तीन साल कंप्लीट हो जाना चाहिए। मान लीजिए आपको Admission कराना है 2022 में, तो एज ऑन थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 में बच्चे की Age तीन साल कंप्लीट हो जानी चाहिए। Documents में जो सबसे इम्पॉर्टेंट है वो है बच्चे का बर्थ सर्टिफिकेट। बर्थ सर्टिफिकेट में आप ध्यान रखें कि बच्चे के नाम के साथ माता और पिता का नाम मेंशन्ड हो और साथ ही स्पेलिंग्स, पेरेंट्स का या बच्चे के नाम की जो स्पेलिंग्स है वो भी करेक्ट हो, ये भी आप ध्यान रखें। अगर मान लीजिए birth certificate for the time being आपके पास नहीं है और बच्चे का पासपोर्ट रेडी है तो आप पासपोर्ट की फोटोकॉपी भी एक ऑल्टरनेटिव के रूप में लगा सकते हैं। सेकेंड इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है बच्चे का वैक्सीनेशन कार्ड, यानी वो मेडिकल कार्ड जो बच्चे का होता है जिसमें ये मेंशन किया जाता है कि कौन सा टीका कौन सी डेट को लगेगा, कौन सी वैक्सीनेशन बच्चों को दी गई है। वो जो कार्ड बनता है जिसको दिखाकर आप किसी भी हॉस्पिटल में या क्लिनिक में बच्चों को वैक्सीन दिलवाने जाते हैं, वो कार्ड की कॉपी भी आपके पास होनी चाहिए। थर्ड जो इम्पॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होता है वो है पेरेंट का फोटो आइडेंटिटी प्रूफ। इसके लिए आप Aadhaar card, passport, driving licence या फिर वोटर आईडी का इस्तेमाल कर सकते हैं।
नेक्स्ट जो इम्पॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है वो है रेसिडेंस प्रूफ। जिस भी जगह में आप रहते हैं उसका एड्रेस प्रूफ। इसके लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं ration card, voter ID card, utility bill, rent agreement, sale deed या फिर आधार कार्ड। अगर आप सिंगल पेरेंट हैं तो आपको लीगल डॉक्यूमेंट की अटेस्टेड कॉपीज़ की ज़रूरत पड़ सकती है। सिंगल पेरेंट यानी अगर मदर अकेले बच्चों को पाल रही है या फिर फादर अकेले बच्चों को पाल रहे हैं तो वो सिंगल पेरेंट के कैटेगरी में आएंगे, तो उनको लीगल डॉक्यूमेंट की अटेस्टेड कॉपीज़ Admission के टाइम लगेगी। अगर बच्चा अपने माता-पिता के साथ नहीं रह रहा, किसी रिश्तेदार के साथ रह रहा है, तो उसका वो रिश्तेदार लोकल गार्डियन कहलाएगा और उस बच्चे का अगर Admission होता है तो माता-पिता के साथ-साथ जो गार्डियन है उसके गार्डियनशिप की एफिडेविट आपको बनवा के स्कूल में देनी पड़ेगी। बच्चे की लेटेस्ट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आप तैयार करके रखें। वैसे registration और Admission के टाइम बच्चों की छः से आठ पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ की ज़रूरत पड़ेगी। बच्चे के साथ-साथ पेरेंट या फिर गार्डियन है तो उनके भी पासपोर्ट साइज लेटेस्ट फोटोग्राफ की ज़रूरत पड़ेगी। नेक्स्ट जो आपको ज़रूरत पड़ेगी वो बच्चे की ब्लड ग्रुप रिपोर्ट है। बच्चे का ब्लड ग्रुप क्या है, इसके लिए आपको एक मेडिकल रिपोर्ट भी स्कूल में सबमिट करनी पड़ेगी। अगर बच्चे ने क्लास Nursery से पहले प्ले स्कूल या प्री Nursery में पढ़ाई करी है तो भी क्लास Nursery में Admission के लिए बच्चे का किसी भी तरह का ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट, माइग्रेशन सर्टिफिकेट या फिर कैरेक्टर सर्टिफिकेट स्कूल में मांगा नहीं जाता है। ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट केवल क्लास टू ऑनवर्ड्स ही बच्चे से मांगा जाता है। सबमिशन के बाद आपको Registration स्लिप मिलेगी। अगर आप ऑनलाइन अप्लाई करते हैं तो ऑनलाइन आप डाउनलोड करेंगे, अगर ऑफलाइन होते हैं स्कूल से आपको Registration स्लिप मिलेगी जिसपे सिग्नेचर और स्टैम्प होगा। जब आपका registration form सबमिट हो जाता है, registration की डेट क्लोज हो जाती है, तो स्कूल सारे एप्लीकेशन को वेरीफाई करता है कि registration form पूरी तरह से फिल है या नहीं, सारे Documents जो जो मांगे गए हैं वो अटैच है या नहीं, फीस सबमिट की गई है या नहीं। ये सारी चीज़ें अगर सही रहती है आपका एप्लीकेशन नेक्स्ट प्रोसेस के लिए कंसिडर किया जाता है। जब registration आपका सही से हो जाता है तो स्कूल द्वारा आपको कॉल करके, एसएमएस करके और ईमेल के द्वारा Interaction की डेट दी जाती है। Interaction में क्या-क्या सवाल पूछे जा सकते हैं, अगर आप चाहते हैं इस पर भी मैं एक डिटेल्ड वीडियो बनाऊं तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। Interaction कंप्लीट होने के बाद एक निश्चित डेट पर स्कूल द्वारा रिजल्ट अनाउंस किया जाता है। ये रिजल्ट स्कूल के वेबसाइट पर भी अपलोड होता है और स्कूल के बाहर भी आप जाकर लिस्ट में चेक कर सकते हैं। अगर बच्चे का नाम Admission लिस्ट में आ जाता है तो दिए गए डेट के अंदर ही आपको स्कूल में Admission करवाना होता है। अगर आपने उस दिए गए डेट में Admission बच्चे का नहीं करवाया तो हो सकता है आपके बच्चे का Admission कैंसिल कर दिया जाए।
और ये मौका किसी और बच्चे को दे दिया जाए। और Admission करवाने के लिए आपको क्या-क्या चाहिए, सारे Documents जो मैंने आपको बताए, इसके साथ साथ जो भी स्कूल की फ़ीस है, चाहे वो Admission फ़ीस है, कॉशन फ़ीस है, एकेडमिक फ़ीस है, वो सब भी आपको सबमिट करनी होती है। Admission के टाइम एक मोटी रकम आपको स्कूल में भरनी पड़ती है, इसलिए आप स्कूल के वेबसाइट पर जाके ज़रूर Admission फ़ीस की डिटेल चेक कर लें या फिर स्कूल में जाके ये डिटेल्स ले लें, क्योंकि Admission के टाइम आपको Admission फ़ीस भी भरनी होगी, कॉशन मनी भी भरना होगा, मंथली फ़ीस भी भरनी होगी। तीन महीने की फ़ीस एक साथ एडवांस में लिया जाता है। इसलिए ज़रूरी है कि स्कूल में अप्लाई करने से पहले उस स्कूल के फ़ीस स्ट्रक्चर आप अच्छे से समझ लें, क्योंकि अगर आपके बच्चे का Admission उस स्कूल में होता है तो लिमिटेड टाइम के अंदर वो अमाउंट आपको स्कूल में सबमिट करना होता है। इंपॉर्टेंट जानकारी जिसको अगर आप ध्यान रखेंगे तो DPS हो या फिर कोई और स्कूल, उसमें Admission के लिए आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। मेरे चैनल पर क्लास वन से लेकर टेंथ तक के Entrance Test के सैम्पल पेपर और स्कूल एजुकेशन रिलेटेड बहुत सारे यूज़फुल इन्फॉर्मेशन मिलते हैं, तो आप मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर करें, साथ ही बेल नोटिफिकेशन को भी प्रेस करें, जिससे आपको पता चल जाए जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं। उम्मीद करती हूँ इस वीडियो की जानकारी आपको काम की लगी होगी। इसी आशा के साथ मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.